हेलो दोस्तों, मैं LALITA DAHIYA StudyIQ IAS Hindi channel पे आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे G20 के बारे में। G20 इस बार के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इस वर्ष भारत ने G20 की अध्यक्षता संभाली है। तो आज की कक्षा में हम डिटेल से चर्चा करेंगे कि आखिर G20 संगठन है क्या, इसकी अध्यक्षता लेने का क्या तात्पर्य है, इसकी अध्यक्षता की क्या प्रोसेस है, हम उस पूरी प्रोसेस को भी समझेंगे और साथ ही कौन-कौन से मुद्दे हैं जो भारत उठाएगा या भारत को उठाने चाहिए, क्योंकि यदि हम दक्षिण एशिया देशों की बात करें तो भारत एकमात्र ऐसा सदस्य देश है जो G20 का सदस्य है, है ना। तो इसलिए भारत के ऊपर और भी ज्यादा दायित्व है दक्षिण एशिया के मुद्दों को G20 के मंच पे उठाने का। तो हम एक-एक करके G20 के बारे में सारी जो भी विषय वस्तु, जो भी पॉइंट्स हैं उनको डिटेल से समझने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें कि भारत ने G20 की अध्यक्षता संभाल ली है। दिसंबर 2022 से ही बेसिकली भारत G20 का अध्यक्ष बन गया है। एक साल, मान लीजिए यदि किसी भी सदस्य को अध्यक्षता मिलती है तो एक साल तक वो सदस्य G20 का अध्यक्ष बनता है, है ना। तो भारत भी एक साल तक G20 का अध्यक्ष रहेगा और जो G20 की बैठक है उसकी मेजबानी भी भारत ही करेगा, है ना। ध्यान रखिएगा, आदर्श वाक्य है इसका वसुधैव कुटुंबकम। ये शब्द आपने पहले भी सुना होगा, यानी कि वसुधैव को यानी पूरी पृथ्वी को हमें कुटुंबकम यानी कुटुंब मानना है। एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य, यानी पूरी की पूरी पृथ्वी एक परिवार है और इस पूरी की पूरी पृथ्वी का एक ही भविष्य है। इसलिए जितनी भी समस्याएं हैं विश्व की, उन समस्याओं का समाधान मिलके साझा तरीके से किया जाए तो ही हम अपने भविष्य को बेहतर बना सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों यदि हम एक अंतर्दृष्टि डालें G20 पे, है ना, G20 के बारे में मैं लास्ट में भी आपको एक बार डिटेल से बताऊंगी, लेकिन अभी के लिए आप सुनिए। G20 ना एक अनौपचारिक समूह है। क्या है? अनौपचारिक समूह है, इनफॉर्मल ग्रुप है ये। अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF और विश्व बैंक के प्रतिनिधियों के साथ इसमें कौन-कौन शामिल होता है, ध्यान रखना। इस G20 में IMF के प्रतिनिधि, वर्ल्ड बैंक के प्रतिनिधि, ये तो फिर एक अलग बात हो गई। कितनी कंट्री शामिल हैं इसमें? 19 देश शामिल हैं, प्लस यूरोपियन यूनियन शामिल है। यूरोपियन यूनियन मैंने प्लस क्यों बोला, क्योंकि इस EU में यानी यूरोपियन यूनियन में बहुत सारी कंट्रीज हैं, वो सब इसमें शामिल हैं, ध्यान रखिएगा। यानी अलग-अलग कंट्री के तौर पे नहीं, 19 प्लस यूरोपियन यूनियन आपको याद रखना है G20 के ये सदस्य हैं। ये एक अनौपचारिक समूह है।
यदि हम G20 की प्रेसिडेंसी की बात करें, यानी इसकी अध्यक्षता की बात करें, तो ये ना सालाना घूमती है। और कैसे घूमती है? एक प्रणाली के अनुसार समय, जो समय के साथ एक क्षेत्रीय संतुलन सुनिश्चित करती है। ये बोल रहा है कि भाई जो G20 है ना, उसकी सदस्यता, उसकी अध्यक्षता सालाना घूमती है ताकि क्षेत्रीय संतुलन स्थायित्व स्थापित किया जा सके। यानी G20 की अध्यक्षता करने का मौका प्रत्येक क्षेत्र का जो देश है उसको मिले। अब यहाँ पे ना इसकी अध्यक्षता का एक प्रोसेस है। क्या प्रोसेस है? अध्यक्ष पद के लिए जो 19 देश है ना दोस्तों, 19 देश प्लस ईयू है, वो तो ईयू तो अलग हो गया, 19 देशों को ना पांच समूहों में बांट दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? पांच समूहों में बांट दिया जाता है। अब पांच समूहों में बांट दिया, प्रत्येक में चार से अधिक देश नहीं होने चाहिए, यानी इस समूह में चार कंट्री, इस समूह में चार कंट्री, इस समूह में चार कंट्री, इस तरीके से इसको कर दिया जाता है। अब यदि हम देखें कि भाई अध्यक्षता कैसे घूमती है, तो हमें इस बात का ख्याल रखना है, ध्यान से सुनिएगा, कि अध्यक्षता ना देशों के मध्य नहीं घूमती कि भाई इसके जो कंट्रीज हैं उनके मध्य नहीं घूमती, बल्कि इन समूहों के मध्य घूमती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे यदि हम भारत की बात करें ना, तो भारत ग्रुप दो में है, यानी एक समूह है ग्रुप टू, इसमें भारत शामिल है और इसमें भारत के साथ रशिया है, साउथ अफ्रीका है और तुर्की है और साथ ही इंडिया है, है ना। यानी कि जब इस समूह के अध्यक्षता की बारी आएगी ना, तो इनमें से कोई एक कंट्री अध्यक्षता करेगी। बात समझ में आई? यानी अध्यक्षता इसकी कंट्रीज के अंतर्गत नहीं घूमती बल्कि समूहों के अंतर्गत घूमती है। इस 19 देशों को पांच समूहों में डिवाइड कर दिया जाता है, विभाजित कर दिया जाता है। अध्यक्षता प्रत्येक समूह के बीच में घूमती है। हर साल G20 अध्यक्ष बनने के लिए दूसरे समूह के एक देश का चयन कर दिया जाता है। मान लीजिए पहले साल इस समूह की किसी एक कंट्री के पास अध्यक्षता थी, तो अगले साल इस समूह के दूसरे देश के पास अध्यक्षता नहीं आ सकती है, बल्कि ये अध्यक्षता दूसरे समूह के पास जाएगी। इसका कोई देश अध्यक्ष बनेगा, उससे अगले साल इस समूह के पास जाएगी, इसका कोई देश अध्यक्ष बनेगा। इस तरीके से ये सर्कल घूमता रहता है। तो इसलिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है भारत को इसकी अध्यक्षता मिलना, है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। ये बात समझ में मेरे हिसाब से आप लोगों को आ गई होगी। फिर भी यदि आपके कुछ डाउट रहते हैं आप कमेंट में जरूर लिखा कीजिए, मैं कमेंट्स देखती हूं आप लोगों के, ठीक है। यदि हम बात करें अगली G20 की, तो आप लोगों से पीटी में सीधा पूछ सकता है, दे देगा G20 का सचिवालय जेनेवा में है। ध्यान रखना G20 का ना कोई स्थायी सचिवालय या मुख्यालय नहीं है। पीटी लिख लेना यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। इसका कोई भी स्थायी सचिवालय या मुख्यालय नहीं है।
यदि हम दोस्तों मुद्दों की बात करें, क्या-क्या मुद्दे होंगे G20 के सामने, तो जितने वैश्विक मुद्दे हमें आज की डेट में नजर आ रहे हैं या जितने मुद्दों का सॉल्यूशन विश्व को करना जरूरी है, उन सारे मुद्दों को हम इसमें समाहित कर सकते हैं। जैसे वैश्विक भोजन, ऊर्जा और वित्तीय संकट, यानी भोजन का संकट है, ऊर्जा का संकट है, वित्तीय संकट है, उन सारे मुद्दों को इसमें उठाया जाएगा। जलवायु संकट किसी भी संगठन का एक कोर चर्चा का इशू रहता है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन आज के सबसे बड़ी वैश्विक समस्या है, है ना। तो जलवायु संकट एक बड़ा मुद्दा है। विकासशील देशों बड़े परिणाम के लिए एक विस्तारित बहुआयामी झटके का सामना। विकासशील देशों की बहुत सारी समस्याएं हैं, जैसे आप श्रीलंका का वित्तीय संकट देख सकते हैं, पाकिस्तान में बाढ़ का संकट आया। तो इस तरीके की कंट्रीज के जो समस्याएं हैं उनके सुझाव के मुद्दे इसमें उठेंगे, है ना। तो ये बातें ध्यान रखनी है आपको, कौन-कौन से मुद्दे इसके हो सकते हैं। अब भारत के द्वारा अपनी कुछ पहचानी गई प्राथमिकताएं हैं कि भारत किन-किन प्राथमिकताओं पर विचार करेगा। पहला विचार तो करेगा हरित विकास, जलवायु, वित्त और लाइफ, यानी पर्यावरण के लिए जीवन शैली कैसी हो, हरित विकास को हम कैसे अपनाएं, जलवायु परिवर्तन जो इतनी तेजी से हो रहा है कैसे हम अनुकूलन और शमन के उपाय करें, कैसे हम जलवायु परिवर्तन के ऊपर लगाम लगाएं, है ना। तो इन सारी ये, ये प्राथमिकताएं होंगी भारत की। इसके साथ ही विकास, कैसा विकास? वो विकास जो त्वरित हो यानी तेज गति से हो, वो विकास जो केवल त्वरित ही ना हो बल्कि समावेशी हो, प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक वर्ग को अपने साथ लेके चलता हो, है ना, यानी केंद्रीकरण ना हो, समावेशी हो और लचीला हो। ऐसे विकास पे जोर देना और ऐसे विकास के लिए विश्व भर के देशों के साथ मिलके प्रयास करना, ठीक है। अगला मुद्दा, अगली प्राथमिकता क्या होगी भारत की? सतत विकास लक्ष्यों यानी एसडीजी पर प्रगति में तेजी। आपको पता है 30 एसडीजी की पहचान की गई है, इन एसडीजीज को कैसे प्राप्त किया जाए, है ना, उसके ऊपर विचार करना है। साथ ही तकनीकी परिवर्तन और डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचे ढांचे में बहुपक्षीय सुधार। वर्तमान युग तकनीक का युग है दोस्तों, हम कह सकते हैं कि औद्योगिक क्रांति 4.0 की बात हो रही है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे बिग डेटा की बात हो रही है, यहाँ पे आईओ की बात हो रही है। तो इस तरीके की तकनीक को किस तरीके से हम सुलभ बना सकते हैं, कैसे विकास कर सकते हैं, कैसे तकनीक का अर्थव्यवस्था में योगदान को बढ़ा सकते हैं, इन सब ये सब भी भारत की प्राथमिकताएं होंगी। और अगली प्राथमिकता की बात करें तो महिलाओं के नेतृत्व में विकास, किस तरीके से महिलाओं के सशक्ति को बढ़ावा दिया जा सकता है, महिलाओं के नेतृत्व को बढ़ावा दिया जा सकता है विश्व के स्तर पे। इस ये भी भारत की एक प्राथमिकता होगी G20 में। तो G20 के कुछ मुद्दे हैं, कुछ प्राथमिकताएं हैं। यदि हम समूह कार्रवाई की आवश्यकता वाली समस्याएं देखें कि आखिर वो कौन सी वो कौन से मुद्दे हैं जहां पे G20 को पे आवश्यक तौर पे कार्यवाही करनी चाहिए। यदि हम इन समस्याओं को देखें तो आज आपको अलग अलग देशों के लेवल पे बहुत सारी समस्याएं दिखेंगी। यदि हम दक्षिण एशियाई देश देशों की बात करें तो ये देश जिन समस्याओं का सामना कर रहे हैं वो प्रकृति में वैश्विक है, यानी इन समस्याओं का प्रभाव किसी एक देश पे नहीं पड़ रहा। मान लीजिए यदि किसी देश की इकोनॉमी ध्वस्त हो रही है, जैसे श्रीलंका की हो गई, तो इस इकोनॉमी ध्वस्त होने का प्रभाव केवल श्रीलंका पे नहीं पड़ेगा ना। आज वैश्वीकरण का युग है, आज प्रत्येक देश आपस में जुड़ा हुआ है, प्रत्येक देश की अर्थव्यवस्थाएं आपस में जुड़ी हुई हैं। तो ऐसे में पूरे विश्व का दायित्व बनता है इस तरीके की समस्याओं से निजात पाएं या इस तरीके की समस्याओं का समाधान करें। जैसे श्रीलंका में हमने देखा कि महंगाई उच्चतम स्तर पे थी, अर्थव्यवस्था ध्वस्त हो गई। यदि हम देखें पाकिस्तान में बाढ़ आई, आर्थिक नुकसान की वजह से लगभग 30 अरब डॉलर से अधिक का नुकसान हुआ है। वैश्विक जीवाश्म ईंधन की कीमतों में वृद्धि हुई है, है ना, इससे मुद्रास्फीति बढ़ रही है जैसे बांग्लादेश में बढ़ी। तो इस तरीके की समस्याओं को भी G20 के पटल पर उठाया जाना चाहिए और मिलके इस तरीके की समस्याओं का समाधान किया जाना चाहिए। भारत को क्या कदम उठाने होंगे? यहां पे ना एक इंपॉर्टेंट बात यह है, और वो बात यह है कि भारत दक्षिण एशिया का एकमात्र सदस्य है, दक्षिण एशिया से एकमात्र G20 का सदस्य है। तो ऐसे में भारत की ना रिस्पॉन्सिबिलिटी, भारत का उत्तरदायित्व बढ़ जाता है कि वो दक्षिण एशिया के मुद्दों को भी उठाए G20 के पटल पे, और न केवल मुद्दों को उठाए बल्कि उन मुद्दों की समस्याओं के समाधान का भी प्रयास करे। अब जैसे मैं यदि बात करूं क्या क्या कदम उठाने पड़ेंगे, तो भाई हमें जी भारत को G20 में सामूहिक कार्यवाही को बढ़ावा देने की जरूरत है ताकि आर्थिक स्थिरता उत्पन्न हो, विश्व में शांति उत्पन्न हो। और इस आर्थिक स्थिरता और शांति के लिए केवल एक देश के प्रयास से तो काम नहीं चलेगा, वैश्विक स्तर पे प्रयास करने पड़ेंगे। तो भारत का दायित्व है भारत इन मुद्दों को उठाए। भारत सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था और महत्वपूर्ण वैश्विक दबदबे वाला दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश है। भारत की बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था है। यदि हम दक्षिण एशिया की बात करें तो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है दक्षिण एशिया में। एक तरीके से भारत का प्रभाव है विश्व में। तो ऐसे में भारत इन अंतरराष्ट्रीय मंचों पर उपमहाद्वीप का प्रतिनिधित्व करने के लिए अच्छी तरह से तैयार है, यानी पूरे दक्षिण एशिया का प्रतिनिधित्व करने के लिए भारत तैयार है। और यदि भारत प्रतिनिधित्व करता है तो भारत को निश्चित तौर पे इन सारे मुद्दों को उठाना पड़ेगा G20 के पटल पे, है ना। भारत उन मुद्दों पर ध्यान आकर्षित कर सकता है जो दक्षिण एशिया और संपूर्ण विकासशील दुनिया के लिए इंपॉर्टेंट है। यानी भारत को यदि अध्यक्षता मिली है तो भारत को इस अध्यक्षता का सकारात्मक तौर पे प्रयोग करना चाहिए। और यदि भारत दक्षिण एशिया का प्रतिनिधित्व करता है तो भारत को दक्षिण एशिया के साथ ही जितनी भी विकासशील दुनिया है और जो उसके मुद्दे हैं उन सबको उठाना चाहिए इस G20 के प्लेटफॉर्म पे। तो उन देशों के लिए अधिक गति सुनिश्चित करनी चाहिए जो G20 में प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। ठीक है, इसलिए भारत की रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज्यादा बढ़ जाती है इस G20 में। दक्षिण एशिया और विकासशील दुनिया के सामने बहुत सारी चुनौतियां हैं, बहुत सारी चुनौतियां हैं। कौन कौन सी चुनौती है भाई? सबसे बड़ी तो कोविड के बाद से जो रिकवरी हो रही है, देशों की अर्थव्यवस्थाएं छिन्न भिन्न हो चुकी हैं। चाइना में फिर से कोविड का एक नया, हम देख सकते हैं कि एक जो वेरिएंट है वो फिर से उभर रहा है, है ना। ऐसी न्यूज आपको बहुत सारी अभी हाल फिलहाल दिखी होंगी। ये सारी समस्याएं हैं। मुद्रास्फीति प्रत्येक देश की समस्या बन चुकी है, ये एक बहुत बड़ी समस्या है इन देशों की। जलवायु परिवर्तन बहुत बड़ी समस्या है। देखो वैसे तो जलवायु परिवर्तन पूरे विश्व के लिए सबसे बड़ी समस्या है, लेकिन यदि हम देखें ना किसके ऊपर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ेगा तो विकासशील देशों के ऊपर, है ना। तो इन सारी समस्याओं को जो विकासशील देश हैं वो सामना कर रहे हैं, तो इन मुद्दों को, इन चुनौतियों को सॉर्ट आउट या इन इन चुनौतियों का समाधान किए जाने की जरूरत है G20 जैसे प्लेटफॉर्म पे। यदि दक्षिण एशियाई द्वारा उठाए गए कदमों की बात करें तो बहुत सारे कदम उठा रहे हैं, जैसे एलएनजी का उपयोग बांग्लादेश ने करना शुरू कर दिया है, हरित ऊर्जा का प्रयोग कर रहे हैं ये देश, स्वास्थ्य ढांचे में सुधार के लिए दक्षिण एशिया और G20 एजेंडे के लिए काफी महत्वपूर्ण है, यानी इन देशों में स्वास्थ्य ढांचे में भी सुधार होना जरूरी है। मोटे तौर पे आपने यहां तक पता है क्या समझा, भारत अध्यक्षता कर रहा है, G20 का एक स्ट्रक्चर देखा, अध्यक्षता कैसे मिलती है, देश आधारित मिलती है या समूह आधारित मिलती है वो। अगली बात हमने देखी कि भारत एकमात्र दक्षिण एशिया का देश है जो G20 का सदस्य है, ऐसे में भारत के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है। विश्व की क्या चुनौतियां हैं, है ना, यानी और विशेषकर दक्षिण एशियाई देशों की या विकासशील देशों की क्या चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों का समाधान कैसे हो सकता है और किन किन मुद्दों को बेसिकली G20 के पटल पर उठाया जाएगा या उठाया जाना चाहिए, इन सारे विषयों को हमने अच्छे से देखने का प्रयास किया है। यदि हम आगे के रास्ते की बात करें तो भाई दक्षिण एशियाई अर्थव्यवस्थाओं का बढ़ता कर्ज बोझ एक संभावित संकट का प्रतिनिधित्व करता है जिस पर तत्काल ध्यान देने की जरूरत है। क्यों भाई, श्रीलंका तो डूब गया, रिपोर्ट्स आ रही हैं कि पाकिस्तान भी डूब सकता है। डूबने का मतलब यहाँ बाढ़ से डूबना नहीं है, कर्ज से डूबना है। साथ ही बांग्लादेश की भी स्थिति, बांग्लादेश की भी वित्तीय स्थिति कुछ बेहतर नहीं है। तो इन सब मुद्दों पे ना पूरे विश्व को तत्काल ध्यान देने की जरूरत है। भारत के पास दक्षिण एशिया की सामाजिक आर्थिक आकांक्षाओं को प्रभावी ढंग से आवाज देने का अवसर है, भारत को ये अवसर मिला है, तो भारत को इन मुद्दों को उठाना पड़ेगा और जो भारत की दक्षिण एशिया का प्रतिनिधित्व करने की क्षमता है उसको साबित करना पड़ेगा, है ना। जैसे जलवायु परिवर्तन से होने वाला नुकसान है, उस पे जो प्रौद्योगिकी हस्तांतरण और वित्तीय सहायता का मुद्दा है, इसको उठाया जाए भारत के द्वारा। क्यों भाई? क्यों जलवायु परिवर्तन का सबसे ज्यादा नुकसान तो विकासशील देशों को झेलना पड़ेगा। दक्षिण एशिया के लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आर्थिक विकास और सुशासन का समर्थन करने वाले जो बहुपक्षीय संगठन हैं और विकास वित्त संस्थान है, इनमें भी सुधार किया जाए, क्योंकि ये देश इन वैश्विक संस्थाओं के प्रमुख हितधारक है। भाई जितने भी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान हैं उनके ढांचे में भी सुधार किया जाए, है ना। और ये भी सुधार किया जाए कि जो भी विकासशील देशों की समस्याएं हैं उन सभी समस्याओं का समाधान पूरा विश्व, पूरे विश्व की संस्थाएं मिलके करें। भारत को आवाज उठानी पड़ेगी बेसिकली दक्षिण एशियाई देशों की और विकासशील देशों की, है ना। यानी भारत को दक्षिण एशिया के सभी मुद्दों को, मुद्दे आपको समझ में आ गए कि आखिर दक्षिण एशिया के समक्ष कौन-कौन से मुद्दे हैं, ये मुद्दे आपको हमेशा ध्यान रखने हैं। इन मुद्दों को प्राथमिकता देने की जरूरत है ताकि न केवल G20 को एक प्रभावी मंच बनाया जाए, यानी ये मुद्दे यदि G20 जैसे मंच से उठेंगे तो इससे G20 की भी तो इंपॉर्टेंस बढ़ेगी ना भाई। ये एक वैश्विक संगठन तो है ही, इसकी और ज्यादा महत्ता बढ़ जाएगी, एक और प्रभावी मंच बन जाएगा। इसके साथ ही इस क्षेत्र और उससे आगे के अरबों लोगों की आवाज भी बन सकेगा। यानी G20 केवल विकसित देशों का ही एक समूह बन के नहीं रह जाएगा। इस G20 के प्लेटफॉर्म से जो गरीब आबादी है, जो पिछड़े देश हैं, जो विकासशील देश हैं, उनके मुद्दों को भी उठाने की जरूरत है ताकि अरबों लोगों को आवाज मिले। इस G20 के माध्यम से उनके मुद्दों को भी सुना जाए। और ये पूरी की पूरी जिम्मेदारी किसके ऊपर है? भारत के ऊपर है, है ना। तो ये सारी चीजें हमें समझने का प्रयास किया। ये मैंने आपको बता ही दिया कि एकमात्र देश है तो जिम्मेदारियां और ज्यादा बड़ी हो जाती हैं, क्योंकि कई गैर G20 राष्ट्र विशेष रूप से वैश्विक दक्षिण, दक्षिण में भारत को G20 में अपने हितों का प्रतिनिधित्व करने के लिए देखते हैं कि देखो भाई, हम तो G20 के सदस्य हैं नहीं, भारत सदस्य है, अब केवल सदस्य ही नहीं है, भारत अध्यक्ष बन गया है, तो ऐसे में हमारे मुद्दों को भारत इस प्लेटफॉर्म पे उठाएगा। भारत की तरफ देखते हैं ये देश अपने हितों का प्रतिनिधित्व करने के लिए, तो ऐसे में भारत की जिम्मेदारी भी बन जाती है कि इन देशों के मुद्दों को, इन देशों की समस्याओं को इस प्लेटफॉर्म पे उठाए। इसके साथ ही भारत को अंतर्राष्ट्रीय शासन प्रक्रियाओं में सुधार करने और निष्पक्ष वार्ता सुनिश्चित करने के लिए अपनी G20 अध्यक्षता का उपयोग करना चाहिए।
दक्षिण एशिया दिग्गज के पास विचार विमर्श, चर्चा और बहस शुरू करने का अवसर है, यानी भारत के पास अलग अलग मुद्दों पे विचार विमर्श करने का, चर्चा करने का, बहस करने का अवसर है और इस विचार विमर्श, चर्चा इत्यादि के परिणाम स्वरूप ऐसी नीतियां बन सकती हैं जो भारत के तत्काल पड़ोस और उससे आगे की चिंताओं को प्रभावित करने वाले व्यवहारिक समाधान निकाल सकता है। यानी भारत की जिम्मेदारी आपको बिल्कुल अच्छे से पता होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि भारत दक्षिण एशिया का एकमात्र देश है जो G20 का सदस्य है और अभी अध्यक्ष बना है, तो ऐसे में भारत की जिम्मेदारी है इन देशों की आवाज को उठाने की। बात समझ में आई अभी तक जो जो मुद्दे हमने सॉल्व किए, मुद्दे थे G20 क्या है, इसकी अध्यक्षता की प्रोसेस क्या है, क्या क्या इसके मुद्दे हैं, भारत की क्या जिम्मेदारी है, दक्षिण एशिया और विकासशील देशों के क्या मुद्दे हैं और भारत को क्या करना चाहिए, कैसे उन मुद्दों को उठाया जाना चाहिए ताकि G20 एक प्रभावी मंच बने और करोड़ों लोगों, अरबों लोगों की आवाज को G20 के मंच के माध्यम से उठाया जा सके, समस्याओं पे बात की जा सके, चर्चा की जा सके और उन समस्याओं का समाधान मिल बांट के साझे तरीके से निकाला जा सके। ठीक है, होप आपको यहां तक क्लास अच्छी लगी होगी। एक बार G20 के बारे में फिर से देख लेते हैं, कुछ चीजें रिवाइज होंगी, कुछ चीजें नहीं मिलेंगी। जैसे आपको बता दिया, एक वर्ष की अवधि के लिए भारत G20 की अध्यक्षता कर रहा है, अध्यक्ष बन चुका है भारत। यदि हम अतिथि देशों की बात करें तो भारत G20 अध्यक्ष के तौर पे कई सारे अतिथि देशों को आमंत्रित करेगा, जैसे बांग्लादेश है, मिस्र है, मॉरिशस है, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain, संयुक्त अरब अमीरात इत्यादि कई देशों को आमंत्रित करेगा अतिथि देश के रूप में। एक याद रखना, ट्रोइका क्या होता है, ये पीटी में आपसे पूछ सकता है। मान लो ट्रोइका का संबंध किससे है, G20 से है, वर्ल्ड बैंक से है, IMF से है, तो ध्यान रखना ट्रोइका का संबंध किससे है, G20 से। ये क्या है भाई, ट्रोइका क्या है, इसको भी देख लेते हैं। ध्यान रखना, अब भारत अध्यक्षता कर रहा है ना, तो पहली बात ध्यान रखनी है कि भारत, इंडोनेशिया और ब्राजील ट्रोइका का गठन करेंगे। अब ये ट्रोइका क्या है, इसको ध्यान से देखो। पहली बात तो आपको ध्यान रखनी है कि भारत, इंडोनेशिया और ब्राजील ब्राजील ट्रोइका का गठन कर रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है आपके पीटी के लिए, पहली बार ऐसा होगा जब ट्रोइका में तीन विकासशील देश, तीनों विकासशील देश हैं और उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएं शामिल होंगी जो उन्हें वैश्विक शक्तियों के मध्य बढ़त प्रदान करेंगी। यानी ट्रोइका इंपॉर्टेंट हो गया है क्योंकि पहली बार तीन विकासशील देश इसमें शामिल हैं। अब बात कर लेते हैं ट्रोइका क्या है भाई। ट्रोइका ना G20 के भीतर शीर्ष समूह को संदर्भित करता है, मतलब इसमें वर्तमान, पिछला और आगामी अध्यक्ष पद, यानी ट्रोइका कुछ नहीं है, एक समूह है। इस समूह में ट्रोइका यानी तीन कंट्रीज को शामिल कर दिया जाता है। पिछली अध्यक्षता किसने की थी, वर्तमान अध्यक्ष कौन है और भविष्य का अध्यक्ष कौन होगा। इन तीन बातों को मिला के एक समूह बोल दिया जाता है, इसे बोलते हैं ट्रोइका। यानी पिछली अध्यक्षता की थी इंडोनेशिया ने, वर्तमान अध्यक्षता कर रहे हैं भारत, वर्तमान अध्यक्षता भारत, और अगली अध्यक्षता करेंगे ब्राजील। यानी पहली बार ऐसा हो रहा है कि इस ट्रोइका में तीन विकासशील देश शामिल हैं। ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ठीक है, ध्यान रखना ट्रोइका का संबंध किससे है और क्या है ये ट्रोइका, ठीक है, पिछला, वर्तमान और भविष्य अध्यक्ष। यदि हम प्राथमिकताएं देखें तो प्राथमिकताएं मैं ऑलरेडी बता चुकी हूं जी ट्वेंटी की। समावेशी विकास है, सतत विकास है, पर्यावरण संरक्षण है, महिला सशक्तिकरण है, हेल्थ है, एग्रीकल्चर है मतलब स्वास्थ्य है, शिक्षा है, कृषि है, है ना, सार्वजनिक अवसंरचना का निर्माण है, तकनीकी सक्षम विकास है। एक बात याद रखिएगा, यदि आपने कुछ पॉइंट्स को अच्छे से रिकॉग्नाइज कर लिया, पहचान लिया, वही पॉइंट्स ना लगभग हर संगठन के मुद्दे होते हैं, और जिनमें आप कुछ पॉइंट यहाँ पे बोर्ड पे देख रहे हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। इसके अलावा बहुत सारे मुद्दे हैं जैसे चक्रीय अर्थव्यवस्था, वैश्विक खाद्य सुरक्षा, ऊर्जा सुरक्षा, ग्रीन हाइड्रोजन, आपदा जोखिम में कमी, अनुकूलन, तो इन ये सारे प्रमुख बिंदु हैं जी ट्वेंटी के। यदि हम इसके परिचय की बात करें तो जी ट्वेंटी का गठन 1999 के अंत में वित्तीय संकट की पृष्ठभूमि में किया गया था। विशेष रूप से इसमें पूर्वी एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया को प्रभावित किया था। उसके बाद इस जी ट्वेंटी का गठन हुआ था। जी ट्वेंटी अनौपचारिक संगठन है, मैं आपको बता चुकी हूं, और इसका उद्देश्य क्या है? मध्यम आय वाले देशों को शामिल करके वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करना। यानी मध्यम आय वाले देशों को शामिल करके जो वैश्विक वित्तीय स्थिरता है उसको सुनिश्चित करना। ये पीटी में कई बार पूछ लिया जाता है दोस्तों। जी ट्वेंटी देशों में यदि हम बात करें तो ये जी ट्वेंटी देश दुनिया की साठ परसेंट आबादी, वैश्विक जीडीपी का अस्सी परसेंट, ध्यान रखना, आबादी का साठ परसेंट, जीडीपी का अस्सी परसेंट और वैश्विक व्यापार का पचहत्तर परसेंट का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी कंट्रीज हैं केवल ट्वेंटी, मतलब उन्नीस प्लस ईयू, लेकिन ये ट्वेंटी के ट्वेंटी, साठ परसेंट आबादी, अस्सी परसेंट जीडीपी और पचहत्तर परसेंट वैश्विक व्यापार का प्रतिनिधित्व करते हैं। यदि हम इनके सदस्यों की बात करें तो सारे सदस्यों को रटने की जरूरत नहीं है। हमारा मेन फोकस कहाँ होना चाहिए, भारत है कि नहीं? भारत है जी। भारत के साथ साथ हम ये देख सकते हैं ज्यादा से ज्यादा हमारा पड़ोसी कौन है, तो चाइना है कि नहीं, ये देख सकते हैं, है ना। और उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं में हम देख सकते हैं कि भाई दक्षिण अफ्रीका भी है, मैक्सिको भी है, अर्जेंटीना भी है, ब्राजील भी है। बाकी विकसित देश तो इसमें सारे हैं, जैसे कनाडा है, संयुक्त राज्य अमेरिका है, यूके है, है ना, तुर्की भी इसमें है।
तो ये सारी चीज़ें हम देख सकते हैं कि इसके कौन कौन से सदस्य हैं और स्पेन को स्थायी अतिथि के तौर पे शामिल किया जाता है। बेसिकली स्पेन इसका सदस्य नहीं है, लेकिन स्पेन को ना स्थायी अतिथि के तौर पे हमेशा आमंत्रित किया जाता है। ये पॉइंट कभी पीटी में हालांकि पूछेगा नहीं, लेकिन फिर भी पता होना चाहिए। ये आप लोगों के सामने पूरे के पूरे G20 के मेंबर्स हैं, इनको आप देख सकते हो अच्छे से। अध्यक्षता मैं आप लोगों को बता चुकी हूं कि कैसे अध्यक्षता मिलती है, प्रत्येक वर्ष चक्रीय रूप से प्रदान की जाती है और अध्यक्ष पद करने वाला देश पिछले और अगले अध्यक्ष धारक के साथ मिलकर G20 एजेंडा की निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए ट्रोइका, ट्रोइका का संबंध आपको पता लग गया। और ये जो अध्यक्षता है ना, सदस्यों के बीच चक्रीय तौर पे नहीं मिलती, बल्कि क्या होगा, समूहों के बीच मिलती है, क्योंकि समूहों में डिवाइड कर दिया जाता है कंट्रीज को। आगे मैं बता चुकी हूं कि G20 का कोई स्थायी सचिवालय नहीं है और बाकी शेरपा इसमें नियुक्त किए जाते हैं जो G20 के प्रतिनिधियों द्वारा बनते हैं, जिन्हें शेरपा के तौर पे जाना जाता है। और ये अलग-अलग देशों के केंद्रीय मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों के जो केंद्रीय बैंकों के जो गवर्नर वगैरह होते हैं उनके साथ मिलकर काम करते हैं। इस तरीके से G20 आप लोगों को समझ में आया होगा, है ना। हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। मेंस में अगर यहाँ से क्वेश्चन बनेगा तो भारत की जिम्मेदारियों के ऊपर बन सकता है, भारत की क्या प्राथमिकताएं हों उनके ऊपर बन सकता है, है ना। तो आशा करती हूँ आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। यदि आपको क्लास अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरीके की वीडियो के बारे में ज़्यादा जानने के लिए, मुद्दों के बारे में समझने के लिए जुड़े मेरे साथ। बाकी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। अपना कमेंट ज़रूर, अपना रिव्यू ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।